येस, so good morning, good afternoon and good evening, as for the time you are watching the video boys and girls, आज के सेशन में हम लोग प्रोक्सी कम्प्लीट करने वाले हैं, तो आईए फड़फट प्रोक्सी जो है उसको कम्प्लीट करते हैं, exam oriented बात अगर हम लोग करें ना प्रोक्सी का तो हो चुका है, लेकिन आज जो हम प्रोक्सी का बात करने व और आप इंटरप्रेट करेंगे ये सब प्रोविजन को, आईए, चलू करते हैं दोस्तों, देखे जनाब, अच्छा, प्रोक्सी का कोशिलनस भी हो चुका था ना, एक को छोड़ करके, वो आज हो जाएगा, देखो, प्रोक्सी का रिमिनिंग प्रोविजन यहां से दिखन करूंगा, देखे जनाब, रडे, अरे आपका आवाज ही नहीं आया, चलिए प्रोक्सी का स्वागत ही नहीं कि आज, ठाट गए, अच्छल में आज, आज वाला जो सेशन है, उसमें हम लोग इंटरनेट का कुछ सेटिंग का इशू हो गया, लैन में, आट इस वाई इंटर जो है, हमको रिकॉर्ड करके जो है, ओनलाइन वाल बच्चों को प्रोवाइड करना पड़ेगा, टेंशन नहीं, सब कुछ, सब कुछ, आपको जो हैना, एक्सेस मिलेगा, आप खाली, लेक्चर अच्छे से देखते चलो, और यह लेट लूडा करके मत देखो, बेशरम भे हुआ है, वो यह बोल रहा है, सेक्शन, प्रॉक्सी का सेक्शन नमर कौन सा, 105 का सब सेक्शन 2 में लिखा हुए बात, सब सेक्शन नमर भी याद करोगी, क्या, सब सेक्शन 2 में यह है, सब सेक्शन 3 में यह है, कर लो ना, हा, क्यों, हा, सर देखिए, आप के बोलने पर, सेक लिए सबसेक्शन नमर अब याद नहीं करना है मेंमबर प्रॉक्सि अपॉइंट कर सकता है ये बात लिए फेवर आपका कमनी लोग का टीचर, तुमको पता अपनी लोग का स्टूरेंट, बड मेंमबर को थोड़ी ना हो सकता है, ज़रूरी हो कि उसको अपना राइटस के बा उसी नोटिस में यह बात भी लिखो कि member has a right to appoint a proxy and that proxy need not be a member तो notice में हम लोग को यह बात लिखना पड़ेगा कि कि आप नहीं हो तो proxy भेज़ देना and proxy need not be a member अगर notice में यह बात नहीं लिखेंगे penalty लगेगा 5000 रुपिया का penalty 5000 रुपीज का ज़्याद है कि कम है क्या कम है proportionate penalty जो लग रहा है in proportion to the offense committed वो सही है आपर कौन सा बहुत बढ़ा कातिल हो गिया कौन सा बहुत बहुत बढ़ा कतल हो गिया रहे बाबा खाली notice में लिखना था कि आप proxy appoint कर सकते हैं वही तो नहीं लिखा notice में लिखे ही तो नहीं कि आप proxy appoint कर सकते हैं आपको रोख थोड़ी ना दिये और members को भी law तो पता होना चाहिए हर एक citizen को अपना country का law पता होना चाहिए ignorance of law is no excuse बच्पन foundation से पढ़ते आ रहे हो ignorance या जूरिस non excuse अटा इग्णोरेंस या जूरिस non excuse अटा लेटिन है इंग्लिश में बोलो ignorance of law is no excuse याद आया तो यार penalty पांच अरुपिया सही है आपर और penalty किसको बलगेगा officer of the company in default बोलो officer of the company in default मतलब डारेक्टर लोगों के उपर जिनका जम्मिदारी था नोटिस भीने का उन्होंने अगर नोटिस भेजा बीना यह लिखे कि member can appoint a proxy and proxy not be a member proxy does not have to be a member अगर वो यह सब बात ने लिए तो penalty लग जाएगा कितना रुपिया 5000 चलो देखो हम सब लिखवा देंगे अभी देखते चलो इन एवरी नोटिस calling a meeting of the company बुलो जो भी बजार में लोग प्रॉक्सी एक गंडा में खतम लॉड़तता होगा और यहां पर बजार में प्रॉक्षा को दूर यहा पर तीजन चले रहां प्रॉक्सी के उपर तो तो प्लीज अलाव मी, मेरा जो स्पीड है ना, वो अप्टिमम है, इतना स्पीड मेंटेन करना पड़ेगा, तब जाकर कि सिल्बस कतम होगा, क्योंकि मेरे पस कंटेंट बहुत है पड़ाने को, बहुत कंटेंट है, देखो यहां पर क्या लिखा हुआ है, कि जो भी नोटिस ह विच प्रोवाइट फॉर वोटिंग भाई प्रॉक्सी, यह किस में, कमनी हविंग, नो शेयर कापटर, देर शेल अपियार, देर शेल अपियर मतलब नोटिस के अंदर अपियर करेगा, वित रिजनेबल प्रॉमिनेंस, मतलब नोटिस के अंदर दिखाई दे, तुम नोटि प्रॉक्सी, पक्का, तो अटेंड एंड वोट इंसेड ओफ, हिंसेल, एंडड़ प्रॉक्सी नोट भी हा, पक्का, अगर यह सा बात आप नहीं लिखेंगे, इफ डिफॉल्ट इस मेड, इन कम्प्लाइंग विध द सब सेक्शन तो, यह सब सेक्शन तो में डिफॉल्ट हो लिखेंगे, पेनल्टी लिखेंगे, कितना रुपय का पेनल्टी, 5000, डन वाले बोलेंगे, डन, सो फर सो गोट, शॉर, बहुत बढ़िया, इसको पढ़ो, देखो, सब सेक्शन 4, सुने दर देखो, आपको पता है, प्रॉक्सी का टाइम लिमिट कितना है, प्रॉक्सी कितन पोइंट एटली सुटी एट आवर्स बिफोर दा मीटिंग, पक्का, मेरे कमनी है, एमे लिमिटेट, उसमें एक मेंबर ने प्रॉक्सी अपॉइंट किया, साथ गंड़ा बले, चलेगा, साथ गंड़ा बले किया, चलेगा कि नहीं चलेगा, लेकिन हम लोग का, एमे अपॉइंट करना है, कम से कम सो गंड़ा बले पॉइंट करो, हमारे यापा 48 आवर्स पहले नहीं, प्रॉक्सी अगर अपॉइंट करना है, कम से कम सो गंड़ा बले प्रॉक्सी अपॉइंट करना पड़ेगा, हम लोग अपने आडिकल में लिकरके रखे थे, हम लोग अपन तुम गांजा फूग रहे हो में लिमिटेट पहला बात खाली एल्टीडी मतलब का उन्सक्राम नहीं होता है ठीक है चलो अब ध्यान लगाऊ ऐसा ही कंपनी का अत्याचार से बचाने के लिए नहीं तो फिर कंपनी अपना आडिकल में यह सब बकवास करेगा हमाने अब 48 आउ बट कुछ तो करेंगे 100 गंदा पहले बताओ 200 गंदा पहले बताओ तो यह सब अगर आटिकल में लॉंगर पिरियड बताया हुआ है इव दा आटिकल प्रोवाइड फॉर लॉंगर पिरियड फॉर अपॉइंट्मेंट प्रॉक्सी इट शेल हैफ दी इफेक्ट ऑफ 48 आवर सब्सक्राइब अपने मन से चाहो तो 48 आवर्स के पहले और बहुत पहले जो है प्रॉक्सी जमा कर सकते हो बट कमनी आपको फोर्स नहीं कर सकता कि आपको 100-200 गंदा पहले प्रॉक्सी अपॉइंट करना है इफ आटिकल्स मेंशन लॉंगर पिरियद धन 48 आवर्स फोर अपन्ट्मेंट प्रॉक्सी इट विल विरेड इस 48 आवर्स अली इफ इफ फोर्टी आवर्स अली इफ दे एफ प्रॉट्य आवर्स अली अच्छा यह ला कोश्चन का जवाब दो फिर जो अपना एक ही अच्छन नमर रहेट बताईए अाटिकल्स अव ishes ऑटिकल्स अर्लीमेलेड प्रॉट्सी इफ इस क्स्टे आवर्स अगरश हो भी पर्फाइस क्वेर साथ घंटा पहले पाश्य आपन्टत्रों का नहीं साठ गंड़ा बान जाहेगा ओंधा, लिख दो हीपर if articles of company provide longer period than 48 hours to appoint a proxy then it shall then it shall have the effect of 48 hours only then it shall have the effect of 48 hours only if articles of company provide longer period than 48 hours to appoint a proxy then it shall have the effect of 48 hours only पक्का मतब आप 48 hours पहली भी अपॉंट करोगे तो वो proxy valid वाना जाएगा कानी में twist यहाथ clear है दोस्तों अगर यही मानलो एमें limited नहीं होकर एमें private प्राइवेट कमनी होता प्राइवेट कमनी का आटिकल में 60 घंडा लिखा हुआ है तब वो 30 घंडा मना जाता कि फिर भी 48 को के लिए 60 घंडा मना जाता शाबाश कैसे पतार चला रहे तुम लोग को प्राइवेट कमनी अपना आर्टिकल्स में खुद का प्रोविजन बना सकता है प्राइवेट कमनी अपने आर्टिकल्स में खुद का प्रोविजन मना सकता है प्राइवेट कमनी को एक्जेंशन मिला है तो 101 से 107,109 के अंदर ही तो 105 आता है प्रोक्सी पक्का लिख दोना ही इन ड्रैकेट में इफ इन दी अबब कोश्चिन प्रोविजन इन दी आर्टिकल्स दी आर्टिकल्स as a valid time to appoint proxy would have hold good hold good means valid would have hold good because private company can make its own provisions because private company can make its own provisions related to section XOXA XO7 comma XO no would have hold good because private company can make its own provisions related to section 101 to 107 comma 109 related to section 101 to 107 comma 109 related to section 101 to 107 comma 109 don't have a question don't have a boss and girls बहुत बढ़िया एक बच्चा question बूचा सर अगरी है IFSC public company होता तो सर अगरी एक IFSC public company होता तो तो 60 घंडा valid होता कि invalid होता है तो valid होता क्योंकि private company and IFSC public company दोनों ही प्रकार के कमनी को क्या मिला है exemption कि उनलोग अपना article में खुद का provision बना सकता है matters related to 101 to 107 comma 109 for those who don't know what is IFSC contact the previous के भी previous वाला class notice chapter contact करो महां सिखाये गया done वाले बोलेंगे done clear है बटा बहुत बढ़ी है बटा मज़ा आ गया चलो आगे बटने अच्छा मेरे question है मेरे question अगर ये गलत जवाब दे दिया तो दिल तूट जाएगा और मतलब बहुत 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 दर्द होगा चलो और मेरा तो खाली दिल ही टूटेगा तुमारा बहुत कुछ जो है ना marks वगरा भी जो है और dream dream ही रह जाएगा मतलब pass होना थोड़ा दिक्कत वाला बात हो जाएगा यह सब चोटा चोटा चीज इशारा है कि pass होने वाले कि नहीं होने वाले हो यह answer सही दे दिया तो chances है pressure बना दिया एकदम हा पूछ रहे है अब रड़े मालो private company अपना आटिकल में लिख दिया प्राइवट कमनी अपना आटिकल में लिख दिया कि हमारे आपर अगर सेंट्रल गॉर्मेंट सेट गॉर्मेंट या कोई body corporate भी अगर कोई shareholder है ना तो उन लोग अगर किसी को बिज़ेगा ना उन लोग उसको और प्राइवट कमनी को कोई exemption नहीं है तुम लोग ऐसा मत समझना कि प्राइवट कमनी अपना आटिकल में कुछ भी लिख सकता है खाली मामला 101 से 107,109 का हो तो लिख सकता है यह प्राइवट कमनी वाला बात तो 112 प्रेसेडेंट गवर्नर का है और body corporate का 113 यह सब भाशा उनी लोग समझेगा जिन लोग का last class किया हुआ है मखन यहां तक ठीक है तो आज आते हैं हम लोग पॉइंट 3 & 4 पढ़ चुके हैं क्लियर है ना बोलो भाई कि फिर बेटा ऐसा है कि point five में ज्यादा कुछ नहीं है बेटा point five में एक simple सा चीज बोल रहा है कि एकदम simple सा चीज बोल रहा है point number five में कि सब सेक्ष्ण फड़ाएंगे बड़ उसके पहले एक छोटा सा amendment इस अब सेक्ष्ण फाई में तो वही अपने mca के website से जो है ना बना होगा अब मैट चपे वह हो चुका आपका लगबग दो महीना एप्रोक्सिमेंटली टू मन्स सो कीप ओन कमिंग अच्छा देखें कि सबसे पहला बात तो सब सेक्ष्ण फ्री में तो हम अल्रडी बता दिये थे ना कि फाइन नहीं है क्या है बता हो तो अच्छा लॉमेकर्स भी देखो कितना बढ़िया से लिखते हैं रेडिंग से लिखें दिख रहा है जो अमेंटमेंट रहता है उनलों किस से लिखता है रेडिंग कैसे बच्छे हैं सबसेक्ष्ण थ्री पढ़ो पढ़ाया थे ना इफ्टिफॉल्ट इस में एन कम्लाइं सब्सेक्ष्ण टू में वही था कि नोटिस में लिखना कितना आप पांच चेजार फाइन नहीं है है कि पनलटी क्या फ़र्क है सब नीचे और नीचे लाओगे तो यह सब नमर उफंटमेंटमेंट्स है देखा चलते हैं 5-4-3 दिखा कैसे बच्चे हैं है रे बाबा देखा 5-4-3 तो यह सब इन लोग इस सरी के से 5-4-3 बोल करके जो है न अमेंड्मेंट्स ले करके आते हैं अच्छा फिर देखो सब सेक्ष्षन फाइफ रडे सब सेक्ष्षन 5 में भी एक छोटू सा अमेंड्मेंट है यह वाला पहले फाइन था एक लाक रुपिया पहले क्या था फाइन एक लाक रुपिया अब पेनल्टी पचास है जा रहे हैं बड़ा पेनल्टी कितना रुपिया बताओ ना पचास है तो ठीक है यार वो तो फ खली इस fine को cut करके penalty कर देना penalty और 50 यह fine वाला जो line है ना pay number 152 में है बिटा fine काट करके penalty 15 नहीं दिखा कि दिदी आप गौन कैसे पता है आपको नहीं दिखा पॉइंट नुबर 5 का 123 वाला अरे मदद करो भाई उनको सेटरडे सेटरडे सुबह से एकदम हां यह एकदम बकवास सा चीज बोला है सुन लो एक्जाम के खर्चे पर बोलो कि कंपनी के खर्चे पर हम लोग प्रॉक्सी खोजे तो यह बिल्कुल नाजायज बात है पैनल्टी लगेगा पचास हेजार रुपिया ओफिसर इंडिफॉल्ट लोग के उपर जैसे मालों से एक्जामपल मेंबर रिक्वेस्ट किया कंपनी को क्या रहा हम तो आनी सकेंगे हम प्रॉक्सी अपॉंट करेंगे तो कंपनी बोला हां कर दी क्या दिक्कत है एमजटी 11 प्रॉक्सी फॉर्म आप करिए बोले प्रॉक्सी भी तूमी ढूंद दो मेंबर कंपनी को बला मेरे लिए प्रॉक् कौन किया हां बक्का तो यही चीज यही चीज जो है ओफेंस है यह लाउड नहीं है तो यहां पर पेनल्टी लगेगा कितना रुपया का पचास हेजार क्लियर है दोस्तों अब इसको पढ़ोगे ना तो लगेगा कि लॉमिकर बोलना क्या चाहरे थे अभी तो हम तुमको अब पढ़ो इसको देखो if for the purpose of any meeting of a company, meeting of a company के purpose के लिए, invitation to appoint as proxy, हम लोग invite कर रहे हैं, आजा, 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 क्या ढूंड रहे हम लोग, invitation to appoint as proxy, a person और one of a number of persons specified in the invitations are issued at company's expense, invitation to appoint proxy are being issued at, invitation to appoint proxy is being issued at company's expense, to any member, ताकि member के लिए proxy appoint हो सके, member who is entitled to have the notice of the meeting sent to him and vote there at by the proxy, every officer who issues the invitation, every officer who issues the invitation, और permits the issue shall be punishable with penalty कितना रुप्या का, पचास हे जा, मखन एकदम, फिर देखो बोला गिया कि officer guilty नहीं माना जाएगा, officer guilty नहीं माना जाएगा, अगर list of proxy company पहले से maintain करता है, कमणी पहले से list of proxy maintain करता है, list of interested persons to act as proxy company अलवडी maintain करता है, और वही list of proxy company ने member request किया company को, और कमणी ने वही list of proxy पकड़ा दिया, और ये list सभी member के लिए available है, कोई specific member के लिए available नहीं है, तुमारे एक member के लिए मैंने ये favor नहीं किया है, तो कमणी के पास अगा list of proxy maintained है, मेंबर ने वह list मांगा, कमणी ने वह list दिया, और ये list सभी के लिए available है, सारे member के लिए available है, तब officer कोई guilty-wilty माना नहीं जाएगा, लेकिन अगर एक member को special treatment मिला और उसके लिए लोग proxy ढूंद ढूंद करके ला रहे हैं, proxy invite कर रहे हैं, कमणी के खर्चे पर, कमणी के इट, कमणी गेव इट, यहाँ पर कोई guilty, नहीं है, तो sir, इससे exam में कोई question बन सकता है, नहीं, बिल्कुल नहीं बन सकता, चलो आगे बढ़ रहे हैं, पॉइंट नमबर 7, बड़ा simple सा चीज बोल रहे है, instrument, instrument मतला form होता है, कोई मेरे को बता सकता है, form और proxy क्या था, हाँ, तो अब वही बोल रहे है कि proxy form MGT11 में अगर है, तो valid रहेगा कि invalid रहेगा, valid, भली वो articles का कुछ special requirement फुल्फिल नहीं करा, articles कुछ special requirement फुल्फिल करने बो satisfying special requirements of the articles, an instrument या नहीं form, appointing a proxy, if it is in the form as may be prescribed, कौण सा form प्रिस्क्राइब है, कोई मेरे को बताएगा, MGT11, shall not be questioned, अब उसको question नहीं कर सकता, MGT11 को on the ground, that it fails to comply with the special requirement of the articles, even if MGT11 fails to, even if MGT11 fails to satisfy the special requirement required by the articles, still MGT11 is valid, के invalid, valid, अरे article का, क्या article में तुम कुछ भी लिख सकते हो, articles में लिख सकते हो, कि MGT11 जो है, वो ना, खली member और proxy sign करने से नहीं होगा, CA का भी sign चाहिएगा, या CS या CMA का भी sign चाहिएगा, to certify it as valid, article बोलता है कि CN practice से जाकर कि sign करा हो, तभी हम लोग MGT11 को valid मानेंगे, आपने CN practice sign नहीं कराया, आपने article का special requirement को fulfill नहीं किया, काने का दरकार भी नहीं है, आपका MGT11 क्या रहेगा valid, मक्कान है क्या, एज़ी है कि tough है, हाँ, सही बात है, point 8 खुद से पढ़ो, last point है ये proxy का, इसके बाद सब लिखवाएँगे जो आच पढ़े है, खुद से interpret करो, अभी तक हम पढ़ाएं नहीं है, point number 8, खुद से interpret करो, जो सही interpretation किया, उसको ही नाम, पूरा सही होने से 500, आदा सही होने से 100, बच्चों का concentration बढ़ गया, अब हम देखें, करो, अभी जो ऑगया, अब हम पढ़े है, पहले जो बच्ची डन बोली पहले वो काई भाई दिदी हाँ आईए समझाईए पहले वो फिर आप देखना भी चाहिए अगर कोई अगर कोई अगर कोई मेंबर चाहे कि अगर कोई मेंबर चाहे कि उसे दूसरे मेंबर ने क्या क्या प्रॉक्सी अपॉइंट के उसे चेक करना है लेकिन वो ऐसे ही नहीं आ सकता उसको 24 आर्स पहले आना पड़े यह कि यह सब्सेक्शन बुलना क्या चाह रहे है कि बहुत बार मेंबर लोग को कुचरनी वाला मेंबर लोग होता है ना पूरा सही नहीं है नियत पकड़ लिया कि कुचरनी वाला मेंबर लोग होता है ना कुचरनी वाला मेंबर जिन लोग जानना चाहता है और देखे तो सही कौन-कौन प्रॉक्सी आने वाला है ने हम तो खुद हम तो खुद आईगे लेकिन हम देखना चाहते कौन मेंबर लोग प्रॉक्सी advance notice देगा कि I want to inspect the proxy form and such inspection is allowed during business hour only यहां तक सही था बड़ वो 24 घंड वाला तुम नहीं सम्झा सकी अगर कोई members कमपनी के proxy को inspect करना चाहता है तो से कम कम ने मिटिंग के तीन दिन पहले नोटिस देना होगा और यह टाइम सिर्फ तीन दिन किसके पहले ना मिटिंग के तीन दिन पहले नहीं हम जीजिन inspect करने आएंगे उसके तीन दिन पहले नोडिशन ना ना अरे आप क्या आए या तुम दो में तीन दिन वोले बोला बस आप हम क्या हो रहा है हाँ नहीं सौर रुपिया उसको मिलेगा नहीं एक्चल में थोड़ा बहुत तो सही था हुआ है कि एकल जो दो सु रुपिया का खुला कर रहे थे दिदी सोई रुपिया दी थी क्या कि अच्छा दो जन जीता था ग्या वह लो भाई लो यार एक आदमी आप रहा करो भाई जो फर्स में बैठता थोड़ा फूर्तिला बैठो अरे कोई फूर्तिला आदमी आपने सामने बैठा करो रहे बाबा सब एकदम ग्ल्यूड है थोड़ा फास जीदी ठीक तो कुर्चे अरे उसको दो कहनों कहीं मुले खुला कहराने का सव रुपिया मेरे को गांजा देखो दर लुक अट मी बहुत सारा मेंबर लोग जो है ना कुचरनी वाला रहता है उन लोग को चाहिए कि यार हम लोग देखे तो सही यार कौन-कौन सा प्रॉक्सी अपॉइंट हुआ है तो मेंबर लोग चाहता है देखना कि आखिर कौन-कौन सा प्रॉक्सी अपॉइंट हुआ है यार देखे तो सही कि कौन-कौन सा प्रॉख्सी अपॉइंट हुआ है तो Latin neighborhood मेंबर के यंवरे रहीट है वो कम्नी के रॉक्सी आपॉइंट हुआ है लिकिन ना थोड़ा समझ सा थोड़ा बुद्धि लग यह ना मेरे को दिखाए कौन-कौन सा proxy form आया होगा ना मेरे को दिखाए कौन-कौन सा proxy form जो है ना वो हमको चेक करना है कि जमा हुए तो यह हम inspection कर सकते हैं when only 24 hours are left to start the meeting when only 24 hours are left to start the meeting वहां से inspection allowed है till the conclusion of meeting meeting चलोने में अब 24 गंटा बाकी है चलो अब हम proxy inspect करने जा सकते हैं अब हम proxy inspect करने जा सकते हैं जब meeting चलो होने में केवल 24 गंटा बाकी है और कब तक कर सकते हैं proxy form inspect till the conclusion of meeting तो पहले यह समझो कि proxy form member inspect कर सकते हैं बट कब कर सकते हैं when only 24 hours are left to start the meeting till the conclusion of meeting when only 24 hours are left to start the meeting till the conclusion of meeting meeting मालो meeting आपका say for example 15 तरीक को 10 बजे meeting कब है 15 तरीक को 10 बजे और 5 बजे तक चलेगा meeting है 15 तरीक को 10 बजे से लेकर के 5 बजे तक तो when only 24 hours are left to 24 hours are left to start the meeting वो कब होगा एक दिन पहले 14 तरीक को 10 बजे तो 14 तरीक को 10 बजे onwards inspection of proxy allow हो जाएगा नहीं समझ में हैं हम क्या बोले है तो 14 तरीक को 10 बजे से proxy का inspection allowed हो जाएगा till conclusion of the meeting till conclusion of meeting मतलब 5 बजे तक meeting के 5 बजे तक पका clear इसका यह मतलब नहीं है कि 14 तरीक को 10 बजे से allow हो जाएगा तो तुम 14 तरीक को रात को 12 बजे midnight proxy form दिखा हो अलाओड नहीं है business hours में आप जा सकते कहा business hour में और कहा जाएगे racial office में पका और कहानी में एक और condition है और एक twist है आपको कम से कम 3 दिन का advance notice देना पड़ेगा कि मैं आ रहा हो proxy form inspect करने at least 3 days advance notice is required for inspection of proxy forms at least 3 days advance notice is required to be given to the company for inspection of proxy form मतलब तीन कंडिशन तुमगो ध्यान में रखना है question है क्या member proxy form inspect कर सकता है हाँ by satisfying all the three conditions inspection is allowed when only 24 hours are left to start the meeting till the conclusion of meeting during business hour and by giving at least 3 days advance notice अब जैसे मीटिंग अगर 15 तरीको 10 बजे है मीटिंग 15 तरीको 10 बजे है तो वेन only 24 hours हा लेफ्ट कब स्टार्ट होगा बताओ वेन only 24 hours हा लेफ्ट एक दिन पेले 14 तरीको 10 बजे onwards तो 14 तरीको 10 बजे onwards से proxy form inspection allowed till the conclusion meeting during business hour by giving at least 3D's advance notice at least 3D's advance notice हम आलो 14 तरीको 10 बजे हम पहुच गए 24 तरीको 10 बजे है हम भी पहुचे और एक shareholder राहूल भी पहुचा, mohit azakarwal भी पहुचा और राहूल भी पहुचा थीक है है हम हम över प्रॉक्सी फॉर्म मेरे को इंस्पेक्क करा तो मेरे को प्रॉक्सी फॉर्म इंस्पेक्क करा दिया गया राहुल राहुल भी प्रॉक्सी फॉर्म इंस्पेक्क करने आया उसको मना कर दिया गया यह बोल करके कि मोहित सर्ज हो ना वो तीन दिन का एडवांस नोटिस ही है राह केवल 24 गंटा वाला when only 24 और से लेफ टू स्टार द मिटिंग वहां से प्रॉक्सी फॉर्म इंस्पेक्शन क्यों अलाउड है मैं आपको बताता हूं उसके पहले क्यों अलाउड नहीं है मैं देखो मैं पहुंच गया बटा मीटिंग के ना 50 गंटा पहली मैं पहुंच गया मैं मुठीण के 50 घंटा पहले ही मिटिंग स्राटयों ने के 50 घंडा पहुंच गया मेरे खुंच कुछ अन्नली जहा ते रही पहले प्रॉक्सी फोर्म लेने तो एकีख पेले तक तो प्रॉक्सी फोर्म जमां होता है मेरे पीचे भी 45 लोग थे हम पूच् ay आप लोग भी proxy form inspect करने आया है ने बुला नहीं गांजा हम लोग जमा करने आया है 48 hours पहले तक जमा होता है हट तो माट अभी मारते के तरे को हट सही बात है रे बाबा हम inspection करने आ गए है अभी जमा तो हुआ नहीं है जमा तो तो 48 hours पहले तक हलो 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 हम पोटी एट आवर्स पहले तक तो जमा होता है तो हम को ने में खड़े हो गए हम लह ठीक है नाव हम लोग को एक दिन का टाइम तो दीजे समेटने के लिए सरा प्रॉक्सी फॉर्म जो आ रहा है एकटा करने के लिए रिकार्ड jus तो क्लिख करने के लिए एक दिन तो दीज़ेंट नहीं तो कम्नी को भी जो पढ़े हैं उसको कॉपी में नोट डाउन कर लो कि सबसे पहले तो पोल और शोप हैंड वाला जो डिफरेंस लिखवाना था ना वहां से चालू करो आज का क्लास में एक है वोट भाई पोल और एक है वोट भाई शोप हैंड्स एक है वोट भाई पोल और एक है वोट भाई पोल और एक है वोटभार भाई जाँ दो झारेणी डारेटी, डारेटी नुट मेह members get voting right members get voting rights on the on the basis of on the basis of number of shares held by them लोग लोगर, लौके खरना, अवामन गाती है। झाल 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 और शौफेंड में क्या लिक्यों मेंबर्स गेट वोटिंग राइट एरिस्पेक्टिव अप्धा नुमरा आफ शेर सेल्ड भाई दैं फिर पॉट नमर दू नॉर्मली वन शेर इक्वल टू वोट पोल में क्या होगा एक शेर के उपर एक वोट और शोखांड में क्या होगा एक इंसान के उपर एक वोट वन मेंबर टू वोट मक्षन प्रोक्षी चैन वोट बाई पोल शोवेंड में प्रोक्षी चैन वोट बाई शोवेंड पोल का मेरेको बता सकते हो आँ हडवडाना मत फॉर्म नमर बता पोलिंगवेपर का MGT THANK YOU यार MGT 11 तो प्रोक्षी का था प्रोक्षी का था फॉर्म MGT 11 पोलिंगवेपर का था MGT 12 पॉल इस डन इन फॉर्म नॉम्मर एम जी टी बारा शोव हैंड में ऐसा कोई फॉर्म अव्यस वाता नहीं होगा हाथ थोड़ी ना चिपका दोगे हात दो प्र्श्व इसन्य वे अहर बंस रेट कोई आबार इस लेटी प्रोट सी मतलब कत डिशेडिस नोट रहे हो तुम प्रोट सुछी आबडर्शेड निच अगरदम केतना जब दस को इस बात का इमेजिन है एक्जाम औरेंटेड नोट सब हो चुका अब जो एक्जाम में पूछने वाला नहीं है सिलेबस में कानून में है इसलिए वो अधर पॉइंट से रिलेटे टू प्रॉक्सी अंबोल करके लिखवा रहे हैं नहीं समझा मतलब प्रॉक्सी जितना अप कोई कोशन बंता नहीं है किन नोटेस में लिखावा हो typically verdict मेंबर कर सकता है यह बतge लिखावा हो तो इससे कोई एक्जाम कोशन बंता नहीं है यह तो ही common sense है या तो वो सब पॉइंट्स में लिखा रहए है अधर पॉइंट्स इलेटेटे टू प्रॉक्सी बोल करके लिख दो फुर फट नोटिस मस्ट कंटें स्टेटमेंट प्रोमिनेंटली स्टेटिंग प्रोमिनेंटली मतलब अच्छे से जारीटले स्टेटमेंटे लिएखर अच्छे सुब िन्हेंूर यह बीर चिरणनली स्टेटमेंटली रुदेग अच्छे дог व्युं एक मेंभ my numéro फ Independence दो प्रोमिन्या यह बींड्ट करे दो फ से krij ए91 have a right to appoint proxy and that the proxy need not be a member any default in this shall attract penalty of rupees 5000 on officer in default morse we need the cost we need the cost we need the cost I need to start the range then you झाल झाल प्रवल अबाथ, any period longer than 48 hours, if mentioned in the articles of company, for appointing a proxy, shall have the effect of 48 hours only. बात हो गया था नहीं सबका, एक बच्चा बोले का सरी यहां public company लिखो, नहीं, lawmaker तो यहां पर company लिखे ना, फिर अलग से private company और IFS यह public company को क्या दे दिया, exemption, कि आप लोग अपना article में जोचाओ कर सकते हो, एक से एक सो, एक सो साथ, कॉमा एक सो नौ, सब्सक्राइब आ रहा ह if company at its expense sends invitations to appoint proxy on behalf of any member then the officers in default जिस तरीके से एक्जाम में लिखना हम उसी तरीके से लिखवा रहे हैं आपको शेल वी लेवल टू पनल्टी का पचास हजार उस नहीता है जिस दिस तरीके से लिखवा रहे हैं आपको झाल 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 को ऑफिसर लोग गिल्टी नहीं माना जाएगा अगर उन्होंने खाली एक लिस्ट ऑफ प्रॉक्सी जो कमनी मेंटेन करता है वो किसी मेंबर को दिया है और उसारे मेंबर के लिए क्या था एक्सेसेबल लेकिन गिल्टी माना जाएगा कब अग् किसी मेंबर के लिए प्रॉक्सी क्या कर दिया है इन्वाइट किया जाओ जो भाई इसका प्रॉक्सी बन जाओ इस्तेहा चाप दिया अड़टी माना जाएगा और पेनल्टी लेगेगा कितना रुपे का पचास अजाद यहाँ दख दन है फिल लेको प्रॉक्सी पॉर्म एम जी टी लेवन यहाँ रॉक्सी देखन कर चास 3 र.... फिल लेवन द्यर्म अप्रॉक्सी जाठाब जस्तेहाँ ऩॉर्म खिप्यर्म लिड्ड़्म लेको प्रॉक्स 59, भ्रॉक्सchain मान पहर्म आर्टिकल्स क्लियर पढ़े थे ना कि आर्टिकल लोग अगर बोल दे कि सीए से सटिफाई करो कल को आर्टिकल्स आफ एस्सेशेशन में लिखावाए कि कि एम्जीटी लेवन तुमको सीए से सटिफाई कराना पड़ेगा तुम नहीं कराया तो वो एम्जीटी लेवन वैलिट के इन वैलिट रहेगा एविन इट फेल्स तु साटिसवाई दर स्वेशल रिक्राइमेंट ओफ आर्टिकल्स लास्ट पॉइंट लास्ट पॉइंट समझे आ गया मेंबर लोग प्रॉक्सी फॉर्म क्या कर सकता है इंस्पेक्ट कितना कंडिसान साटिसवाई करना पड़ेगा तीन आप्וד सेवाई मेंबर्स सेखलवेड दिन दिन दित दित है कर सकता है ऊ利해ं यःपिशल सेखले कर दित्वियो रिधियो मेंबर्स कर आप कर दित्वेश happy पार्टिकल्स सेखलव पॉइंट सब्जेक्टों सब्जेक्टों मतलब फॉलोव करके सब्जेक्टों थी कंडिशन्स तो सब्जेक्टों सब्जेक्टों पॉलोग such inspection is allowed when only 24 hours are left to start the meeting and until work until until conclusion of meeting during business hours after giving 3 days exam in the diagram ABC point ABC line by line after giving 3 days advance notice to company about its intention after giving at least minimum after giving at least 3 days advance notice to company about its intention to inspect the proxy form and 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 to and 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 बिटा जीवन में वापस से नहीं पढ़ना पड़ेगा अगर ये पांच पॉइंट जो भी मैंने आपको लिखवाए है ना एक बार इसको एक मिनिट में पढ़ लोगे तो चलो मैं मैं ही रिवाइस करा देता हूँ आज हमने आकर करे पॉल रश्रौफंट का डिफेंस लिखा फिर अडफ पॉइंट एलेटी टू प्रोक्सी में क्या लिखा नोटिस में लिखा वर नब कि member has the right to appoint a proxy, clearly लिखावर रहेगा, नहीं लिखावर रहेगा, तो officer and default का गलती है, penalty लगेगा 5000, penalty लग जाएगा 5000 का, अगर article में 48 hours से ज़्यादा का time mentioned है कि हमारे याप proxy 60 गंदा, 100 गंदा पहले अपाइंट करोगे, it will be read as 48 hours only, पक्का, कम्पनी खुद के खर्चे पर किसी के लिए proxy ढूंड करके ला रहा है, कम्पनी अपने खर्चे पर किसी member के लिए proxy ढूंड करके ला रहा है, तो penalty लगेगा 5000 का, पक्का, लेकिन officer and default liable नहीं होगा, if they have just provided a list of proxies to a particular member and such list was available for all members, proxy form MGT-11 shall not become invalid, वो invalid नहीं होगा, even if it fails to satisfy special requirement of the article, article बोलता है, CAC, CML सर्टिफाई करो, proxy form नहीं भी कराएगा, तो क्या रहेगा, valid, फिर member लोग proxy form आकर के inspect कर सकता है, हाँ, तीन कंडिशन सर्टिफाई करना पड़ेगा, when only 24 hours are left to start the meeting, till the conclusion of meeting, during business hour, after giving at least 3 days notice, 3 days advance notice to a company, about its intention to inspect the proxy, जोर्दा तलिया, proxy जैसे जबर्दास chapter के लिए, जबर्दास topic के लिए, दोसों, आज का class छोड़ा छोटा रहेगा, because of the technical issues, अपने Monday से start करेंगे, annual general meeting, अच्छा, भगवान जो करता है, थोड़ो बहुत अच्छा ही करता है, भगवान बुला यार, तुम्हें घंडा proxy annual general meeting, जन्नत जन्नत, thank you, bye bye